Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। आम का सीज़न चल रहा है और अगर आपने इस सीज़न में ये aam ki recipe नहीं खाई तो फिर क्या खाया। तो चलिए बनाते हैं आम की एकदम नई रेसिपी। तो इसके लिए मैंने ये आम ले लिए। चाहे तो आप इस तरह से छोटी छोटी जो अमियाँ होती हैं ना, उन्हें भी ले सकते हैं ये वाली, और चाहे तो आप थोड़े बड़े साइज़ के भी ले सकते हैं। तो फटाफट आप मुझे ये बताइए, आप ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी से देख रहे हैं और कौन से स्टेट से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। और पिछली वीडियो का thank you जाता है नेपाल से समा जी को, पटना से रेनू, अलीगढ़ से निशा जी, समीना जी पाकिस्तान से, और राज शर्मा जी हिमाचल से, लालसा देवी गाज़ियाबाद से, नोएडा से सुनीता जी और मलाइका जी हैं महाबलेश्वर से। Thank you so much all of you मेरे वीडियो देखने के लिए और मुझे अप्रिशिएट करने के लिए। तो इसी तरह से वीडियो देखते रहिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो में आपको क्या अच्छा लगा वो भी मुझे ज़रूर बताएं और इस वीडियो का thank you आपको मेरी अगली वीडियो में पता चलेगा। तो आज मैं आपके लिए दो रेसिपी लेकर आई हूँ। तो पहली रेसिपी ये है और दूसरी रेसिपी आगे मिलेगी आपको, तो वीडियो को ध्यान से देखें। तो यहाँ पे मैं जो आम है इनको छील लूँगी इस तरह से। तो आप चाहें तो इन्हें पीलर से पील कर सकते हैं या इस तरह से नाइफ से भी इनका छिलका हटा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आम को छील लिया है और अब हम इनके अंदर की जो सीड होती है ना उसको हम निकाल देते हैं। क्यों आजकल जो आम है ना मुलायम होते हैं तो सीड भी बहुत मुलायम होती है, तो बहुत ही आसानी से कट जाते हैं। तो ये सारे जो आम हैं इनकी सीड हम इस तरह से निकाल देते हैं और अब हम इन्हें पतले पतले छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। और जो भी आम अगर ख़राब है उसे आप निकाल सकते हैं। और इस रेसिपी में अगर थोड़ा सा भी इस तरह से पका हुआ आम है ना तो वो भी चल सकता है। तो मैंने देखिए यहाँ पे इस तरह से इसके छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। अब यहाँ पे मैंने दो प्याज लिए हैं, तो प्याज को भी हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो प्याज को हमें यहाँ पे रफली चॉप करना है इस तरह से, तो बहुत ज़्यादा हमें इसे बारीक नहीं करना है। तो अभी देखिए मैंने प्याज को भी कट कर लिया है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक मिक्सी का जार और इस जार में हम ऐड करेंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ प्याज लिया है। प्याज अगर आपका बड़े साइज़ का है तो आप एक ले सकते हैं। तो मेरे प्याज जो मीडियम साइज़ के थे इसलिए मैंने डेढ़ लिया है। और यहाँ पे मैंने सात से आठ लहसुन की कलियाँ ली हैं। लहसुन का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है, तो इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्चें। तो यहाँ पे आप एक या फिर दो हरी मिर्चें ऐड कर सकते हैं, जैसे भी आप तीखा पसंद करते हैं। और यहाँ पे आप इसमें दो सूखी लाल मिर्चें ज़रूर ऐड करें, उनसे भी इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। इससे पहले हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच खड़ा धनिया और थोड़ा सा लिया है मैंने जीरा। तो जीरा और धनिया यहाँ पे मैंने कच्चा लिया है। और साथ में ही ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक।
तो नमक यहाँ पे मैं करीब आधा चम्मच ऐड कर रही हूँ तो टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे नमक ऐड कर लें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे साबुत लाल मिर्चें। तो दो मैंने ली हैं देखिए, और इन्हें हम इस तरह से तोड़ के ऐड करेंगे। और अब हम लास्ट में ऐड करेंगे इसमें ढेर सारा हरा धनिया। तो यहाँ पे मैंने एक पंच धनिया का लिया है और धनिया के जो डंठल होते हैं ना, जो स्टेम होती है मुलायम वाली, उसे भी मैंने ले लिया है, उसे आप तोड़ के अलग ना रखें। तो आप चाहें तो आप इसके साथ थोड़ा सा पुदीना भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास पुदीना आज नहीं था तो इसलिए मैंने पुदीना नहीं ऐड किया है। थोड़ा सा यहाँ पे पानी ऐड करें ताकि ये ईज़िली ग्राइंड हो सके। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको इस तरह से पीस लिया है और ये हमारी इस तरह से चटनी बन चुकी है। तो ऐसी चटनी तो आपने कई बार बनाई होगी, लेकिन आज हम बनाएंगे कुछ अलग। तो यहाँ पे अब हम इसमें ऐड करेंगे आम और इसे हम दोबारा ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसको दोबारा ग्राइंड कर लिया है और ये हमारी बहुत ही टेस्टी आम और प्याज की चटनी बनके तैयार है। तो इस चटनी को आप एक बार खाएंगे तो बस आप इसको हमेशा ऐसे ही बनाएंगे और इसे आप बनाइए और इसे आप पराठे के साथ एंजॉय कीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अब मैं इसे एंजॉय करूँगी पराठे के साथ, क्योंकि एक पराठा मेरा रखा हुआ था, आलू का पराठा है ये, और आलू के पराठे के साथ इसका जो स्वाद है डबल हो जाता है। तो इस तरह से स्प्रेड करके बच्चों को आप दे सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हैं, बच्चे भी बहुत ही मन से खाएंगे। जब भी कोई सब्ज़ी बनाने का मन ना करे तो आप इस तरह से ये चटनी बना सकते हैं और इस तरह से रोल करके बच्चों को दे सकते हैं। बच्चे क्या बड़े भी बहुत ही मन से खाएंगे। तो आप इसे बनाएं। तो आप सारी चीज़ें एक ही साथ मिक्स करके पीस सकते हैं। मैंने दो बार में पीसा है क्योंकि मेरा जार छोटा था। तो आप इसे ज़रूर बनाएं। तो अब चलिए बनाते हैं अपनी दूसरी रेसिपी। तो यहाँ पे लिया है मैंने बटर, तो करीब एक चम्मच मैंने यहाँ पे बटर लिया है और ये जो बटर है ना फ्रिज में रखा हुआ था, तो इसे आप निकाल के बाहर रख लें। जब रूम टेम्परेचर पे इस तरह से बटर आ जाए तब हम इसका यूज करेंगे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे करीब छः से सात लहसुन की कलियों को मैंने ग्रेट कर लिया है। साथ ही मैंने लिया है करीब आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। और अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ मिक्स हर्ब्स। तो मिक्स हर्ब की जगह आप पिज़्ज़ा सीजनिंग ले सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे ए, काली मिर्च का पाउडर ले सकते हैं, कुटी हुई काली मिर्च ले सकते हैं, या फिर आपके पास नहीं है कुछ भी तो आप धनिया पत्ती भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब मैंने यहाँ पे लिए हैं बन। तो बन के साथ आप कौन सी रेसिपी बनाते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो मैं आज आपसे बन की बहुत ही ज़्यादा न्यू रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो बच्चे बड़े तो मांग मांग के खाएंगे इसे। तो यहाँ पे अब हम इसको इस तरह से कट करेंगे। तो आज हम बन की आपसे ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जो आपने अभी तक कभी नहीं बनाई होगी। तो जब भी कुछ अलग, कुछ टेस्टी, कुछ चटपटा सा खाने का मन हो तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो बन को मैंने देखिए इस तरह से कट कर लिया है, डीप नहीं जाना है, बहुत ज़्यादा इसको गहरा नहीं कट करना है। तो आज हम दो बन से दो तरह की रेसिपी आपको बना के दिखाते हैं। तो एक बन को तो मैंने वैसे कट कर लिया है, दूसरा हम इस तरह से कट करेंगे। इसको हम इस तरह से स्क्वायर शेप में कट करेंगे, ऊपर का पार्ट हम इसको निकाल देंगे इस तरह से देखिए।
तो अब हमारा जो ये मिक्सचर था ना बटर वाला, इसको हम इस तरह से इसमें अच्छे से लगा देंगे। तो यहाँ पे आप फिंगर की हेल्प से लगा सकते हैं या फिर स्पून से लगा सकते हैं। और बहुत ज़्यादा अंदर तक नहीं लगाना है, क्योंकि अगर आप अंदर ज़्यादा इसको खोल देंगे ना तो ये टूट जाएगा। तो अच्छे से हमें इसको ऊपर ऊपर और थोड़ा सा अंदर अच्छे से स्प्रेड कर देना है। और बस यहाँ पे अब हम ब्रश की हेल्प से जो हमारा ये मिक्सचर बचा हुआ है ना, उसको हम अच्छे से लगा देंगे बन पे। तो यहाँ पे पूरे में हमें इसको अच्छे से स्प्रेड कर देना है इस तरह से। अगर आपके पास ब्रश नहीं है तो आप स्पून से लगा सकते हैं। और आज हम इसे बनाएंगे बिना अवन के। तो बस यहाँ पे मैंने देखिए इसको तैयार कर लिया है। अब हम दूसरा बन तैयार करेंगे। तो यहाँ पे अब मैंने लिया है दूसरा बन। तो उसके लिए हमने ली है चटनी, जो चटनी अभी बनाई थी ना वही वाली चटनी मैंने ली है। अगर आपके पास चटनी नहीं है तो आप यहाँ पे मेयोनीज ले सकते हैं या फिर आप यहाँ पे सॉस ले सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम इसमें ऐड करेंगे करीब दो चम्मच शिमला मिर्च जो मैंने बारीक काट के ली है। साथ ही मैंने यहाँ पे दो चम्मच लिया है प्याज, इसे भी बारीक काट लिया है। और दो चम्मच ही हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। और अब हम इसको मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे इसमें मैंने नमक नहीं ऐड किया है क्योंकि चटनी में भी नमक था। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसमें चटनी वगैरह जो भी ऐड करें उसी हिसाब से आप इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। तो यहाँ पे दो पिंच के करीब मैंने इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर दिया है। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है ये बन और इसमें हम इसको अच्छे से स्टफ़ कर देंगे। अच्छे से हमें इसे भर देना है करीब दो से तीन चम्मच। और ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनता है। कभी भी आपका कुछ अलग सा, कुछ टेस्टी सा मार्केट जैसा खाने का मन हो तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। तो अब हम इसमें डाल देते हैं ओरिगेनो। थोड़ा सा मैंने चिली फ्लेक्स इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया है। नमक इसमें भी मैंने नहीं ऐड किया है, आप चाहें तो नमक आप ऐड कर सकते हैं। और अब हम ब्रश से थोड़ा सा इसमें बटर इस तरह से स्प्रेड कर देंगे चारों साइड। और दोनों हमारे यहाँ पे बन तैयार हैं। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है एक पैन और पैन में हम ऐड करेंगे बटर। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच बटर लिया है, आप चाहें तो आप ज़्यादा बटर का भी इसमें यूज कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे दोनों बन इसमें रख देंगे और अब हम इसको ढक देंगे। कवर करके हमें इसे करीब एक मिनट के लिए स्टीम में कुक करना है। तो एक मिनट हो गया है। अब इसके ऊपर डाल दीजिए इस तरह से चीज़। तो आप थोड़ा सा चीज़ या फिर ढेर सारा चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जितना भी चीज़ ही होगा बच्चे उतने ही मन से खाएंगे। और अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो चीज़ के बिना भी इसे आप खा सकते हैं। वैसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है ये। तो मेरे पास मोज़रेला चीज़ रखा हुआ था तो इसीलिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है। थोड़ा थोड़ा सा हम इस तरह से और ऐड कर देंगे।
तो बस अब हम इसको ढक के बेक कर लेंगे। तो यहाँ पे करीब मैंने दो मिनट के लिए इसे बेक किया है। देखिए चीज़ हमारा मेल्ट हो चुका है और नीचे से बहुत ही क्रिस्प हो गया है ये। हीट को मैंने लो रखा हुआ था, तो जब लो रखेंगे ना तो ये जलेंगे भी नहीं और अच्छे से हमारे ये बेक हो गए हैं। तो हमारे पिज़्ज़ा बन बन के तैयार हैं। दो तरह से मैंने आज बनाए हैं ये, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगते हैं। इसका जो टेस्ट है ना ऑसम होता है। देखिए दोनों साइड अच्छे से सिके हुए हैं और बहुत ही चीज़ी हैं। इसमें से आपको कौन सा पिज़्ज़ा बन ज़्यादा पसंद आया, कौन सा तरीका अच्छा लगा और कौन सी रेसिपी आपको ज़्यादा पसंद आई, पहले वाली या फिर ये पिज़्ज़ा बन वाली, तो आप इसे बनाएं। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं फेसबुक पे तो फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल को प्रेस करें। Thanks for watching, bye bye.